hey guys how are you all i hope you are good today in this video we are going to discuss some important topics of quantum mechanics . आज मैं आपको most important topics बताऊँ गी quantum mechanics . quantum mechanics में अगर आप यह topics भी बहुत अच्छे से prepare कर लेते हो तो आप quantum mechanics में बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो और जिनको भी quantum mechanics टफ लगती है मांग के लिए यह बहुना जाओंगी कि अगर आप यह topics भी बहुत अच्छे से कर लेते हैं तो आप बहुत अच्छा स्कॉर कर सकते हैं देख लेते हैं पॉर कॉन से topics हैं परस सिद्ध हार्मोनिक उसिलेटर हर्मोनिक उसिलेटर में आपसे किस ट्रैफिय प्रोग्लम कुछी जाती हैं बन दैमेशन तू दैमेशन एंट्री दैमेशन इसमें क्या पूछ जाएगा आपसे कि आपको एक एक एनर्जी दिवन होईगी और आपको question में mention किया जाएगा कि यह 3D box है देन आपको बताना है इसका wave function बताना है अगर आप अगर आप familiar है इनके 1-dimension, 2-dimension and 3-dimension की energy से wave function से तो आप बीजिली बता सकते हैं कि उसके energy क्या उसकी wave function क्या पाइगा कि यह 2D गया अपको एकムार, tiesके फोचाएगा कि आप से कूछा जाएगा कि आप से बताने यह 31 अग्या होगा चाहिँ न्युक्शन का अपको एक मेत्रिक्स की वन होगा उसमें आपसे बूचा जाएगा कि आप सेटिस्टाइब करके बताएं कि और तोगनल है या नहीं है चिक है एंड एक्स ते अंगुला मोमेंटम एंगुला मोमेंटम में आपको फाइंड आउट करना है कि कि एक्सप्प्टेशन बतानी है एं एक्सकेल बतानी है तो हमें इन सब की एक्सप्टेशन बताऊनी चाहिए इस टयपे कुसोंन हमसे एंगलोर मेंटम कर पूच जाएं और नेक्स बढूबबिलिटी में आपसे क्या पूचछ जाएगा कि आपको एक पोटेंशल गवन होगा उस पोटेंशल में आपको क्या करना है आपको एक रेंज गिवन दे जाएगी कि माइनस या तो आपको उसकी प्राब्रब्रेटी फाइंड आउट कर दी है कि कैसे होगी तो एक नेक्स पूच्छा जाएगा कि डेल्टा-एक्स के अंसर्टिनिटी क्या होती है या डेल्टा- में आपको क्टिन चैनल में एक करेशन में इसे कि मुचे जाएगा कि पर्स्ट और कोरेक्शन बताने जाएं यह सेकंड ड़र कोड़ा बताने मिकिस का परड़विशन अपको कैसे रहेगा जैसे कि पोटेंशल गीवन है एं अपको बुच्छ दाहिए फॉस्ट के लिए कर W KP approximation में आपको एक potential given होगा और हमें उसमें energy find out करने है W KP approximation के लिए क्या होता है एक trick भी होती है जिसे हम power उसकी easily find out कर सकते हैं और इसका long explanation भी होता है वो मैं दोनों आपको अपनी आपको में वीडियो में बताऊंगी कि क्या होता and next is a skatering skatering, skatering में क्या करना आपको पूरा skatering नहीं करना skatering में आपको say for tricky based questions ही करना है और आपको most important bon approximation topic जरूर करना है skatering में ठीक है और आपको skatering का फूष नहीं करना and next is a identical particles identical particles के लिए क्या होगा आपको एक question given होगा question में क्या given होगा कि जो wave function है वो क्या है fermions है या bosons है और आपको energy भी given होगी तो आपको उसका wave function find out करना है कि fermions के लिए wave function क्या होगा या bosons के लिए wave function क्या होगा energy आपको given होगी and next is a hydrogen atom hydrogen atom में आपसे बुच्छा जाता है कि most probable value of r क्या होगी तो most probable value of r के लिए तो आपको बहुत अच्छे से कर लेते तो आप बहुत अच्छा स्कॉर कर सकते हैं quantum mechanics में ठीक है and अगर किसी को भी किसी भी topic में कोई problem आ रही है या अगर आपको कोई topic नहीं clear हो रहा है first thing अपने quantum mechanics को करना है कि आप एक topic लेके वेटें and उसके formula लेके formula लेके formula देखने के बाद आपने क्या करना है उसके previous question solve रहे है तो आप में confidence आएगा कि मैं कर पार हो जिक है कि मरसे questions हो रहे हैं but अगर आप से नहीं हो रहे हैं तो आप मुझे comment box में comment कर सकते हैं कि मिरसे इस topic से related questions नहीं हो रहे हैं तो मैं आपकी जूर help करूँगी आपके सारे doubt clear करूँगी आपकी सारी problem solve करूँगी तो आपका कर दो रहे हैं